आगे बढ़ेंगे। मध्य प्रदेश की khajuraho loksabha seat बीजेपी के लिए खास है, क्योंकि यहां से बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा चुनाव लड़ते हैं। ऐसे में बीजेपी को टक्कर देने के लिए कांग्रेस ने इस सीट पर बॉलीवुड अभिनेता abhishek bachchan की मांग की है। हालांकि गठबंधन के तहत khajuraho सीट समाजवादी पार्टी के खाते में है। कांग्रेस का कहना यह है कि सपा अगर abhishek bachchan को खजुराहो से उतारती है तो वीडी शर्मा को कड़ी टक्कर मिलेगी। तो वहीं बीजेपी ने पलटवार करते हुए कहा है कि abhishek bachchan फिल्मों में भी फ्लॉप थे, चुनावी मैदान में भी बुरी तरह से फ्लॉप साबित हो जाएंगे।
देखिए, khajuraho सीट जो है, अगर वहां से abhishek bachchan जी लड़ते हैं तो बुंदेलखंड जो बाकी क्षेत्रों के अपेक्षा पिछड़ा रह गया है, तो बुंदेलखंड को एक नया आयाम मिलेगा, वहाँ फिल्म इंडस्ट्री बढ़ेगी। और जो जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी के जो वीडी शर्मा जी हैं, उनको एक कड़ी चुनौती जो है सपा दे पाएगी। वैसे वो उनका आंतरिक मामला है, लेकिन कांग्रेस पार्टी अगर चाहती है कि अगर वहाँ से abhishek bachchan जी लड़ेंगे तो ये, उसका पूरा लाभ जो है पूरे मध्य प्रदेश की सभी सीटों पर मिलेगा और साथ-साथ बुंदेलखंड में जो बुंदेलखंड के विकास के नए आयाम।
देखिए, abhishek bachchan पिक्चरों में भी फ्लॉप हैं, राजनीति में भी आएंगे तो उनका वही अंजाम होने वाला है। और जिस प्रकार से कांग्रेस पार्टी के ही नेताओं ने उनके परिवार की महिलाओं के बारे में अभद्र और अशोभनीय टिप्पणी की थी, हम सब भी उसके साक्षी हैं। खजुराहो की जनता इस बात को जानती है, वहां से abhishek bachchan लड़े या उनके पिता अमिताभ बच्चन लड़े, कोई फर्क नहीं पड़ना है। खजुराहो की जनता ने एक ऐसे जनप्रतिनिधि को चुना है जिनके उस क्षेत्र से सांसद बन जाने के कारण पूरे बुंदेलखंड में विकास की अनेकों योजनाएं आई हैं, चाहे वह केन बेतवा हो, बीना रिफाइनरी हो, और इस प्रकार से वह पूरा क्षेत्र सीधे तौर पर लाभान्वित हुआ है। जनता जानती है कि श्री वी डी शर्मा जी मध्य प्रदेश की राजनीति के जो आज शिखर पुरुष हैं उनमें से एक हैं और स्वाभाविक तौर पर उनको ही लंबे अरसे तक अपना प्रतिनिधित्व करते हुए देखना चाहती है।
पिक्चरों के हीरो यहाँ नहीं।
जी मीडिया संवाददाता आकाश द्विवेदी हमारे साथ जुड़ गए हैं। आकाश, कांग्रेस की तरफ से खजुराहो में abhishek bachchan को एज अ पैराशूट कैंडिडेट लाने की मांग की जा रही है, लेकिन समाजवादी पार्टी का इस पर क्या फैसला होगा ये तो देखना दिलचस्प होगा, लेकिन फिलहाल इससे क्या राजनीतिक समीकरण बदलेंगे खजुराहो में?
देखिए, कई बार बॉलीवुड अभिनेता बड़ा इंपैक्ट डाल सकते हैं और बच्चन परिवार की अगर बात करें तो साल उन्नीस सौ चौरासी में इलाहाबाद लोकसभा सीट से, जो फिलहाल प्रयागराज से, यहां पर अमिताभ बच्चन रिकॉर्ड बहुमत से लोकसभा चुनाव जीते थे। और क्योंकि जया बच्चन समाजवादी पार्टी से राज्यसभा की फिलहाल सदस्य, abhishek bachchan की मां हैं। और अभी तो कांग्रेस पार्टी मांग कर रही है, हालांकि सपा इस बात से इनकार कर रही कि प्रत्याशी तय नहीं है। न सिर्फ कांग्रेस की मांग बल्कि राजनीतिक गलियारों में और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी इस बात की चर्चा रही है कि समाजवादी पार्टी abhishek bachchan को khajuraho loksabha सीट से प्रत्याशी बना सकती है। और अगर इस तरीके से पैराशूट लैंडिंग होती है और कोई इस तरीके से अचंभित करने वाला प्रत्याशी समाजवादी पार्टी उतारती है तो यहां पर मुकाबला दिलचस्प हो सकता है, क्योंकि खजुराहो उत्तर प्रदेश से लगा हुआ क्षेत्र है और इसी लिहाज से गठबंधन के तहत ये सीट सपा को मिली भी है। लेकिन बीते कुछ लोकसभा चुनावों की बात करें तो यहां पर सपा का बहुत बड़ा जनाधार नहीं रहा है। अगर इस तरीके से कोई बॉलीवुड अभिनेता, चाहे वो abhishek bachchan हो या किसी अन्य अभिनेता को समाजवादी पार्टी उतारने की प्लानिंग कर रही है, तो जरूर दिलचस्प मुकाबला हो सकता है और तब कांटे की टक्कर भी सीट पर देखने को मिल सकती है। कांग्रेस पार्टी की मांग जरूर है, लेकिन सपा क्या इस पर विचार करती है, ये देखना महत्वपूर्ण होगा।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आकाश आपका तमाम जानकारी के लिए इस खबर पर। तो देखना दिलचस्प होगा कि क्या समाजवादी पार्टी की तरफ से abhishek bachchan को अपना उम्मीदवार बनाया जाता है या फिर नहीं। मुकाबला चर्चित तो रहेगा khajuraho सीट पर, यह तो तय है।